हलो दोस्तो वेलकम टू स्टडी यूनिवर्स मध्यपरजीस डेली ही क्राइट अफेर में आपका स्वागत है दोस्तो आज है आठ अपरेल 2019 और यह हमारी 122 वी क्लास है 12 important question आपके लेकर आए हैं जो आपके exam और आपके knowledge की दरस्टी से बहुत important है questions को आप note कर लें क्योंकि यह आपके exam में पूछे जाते हैं दोस्तो MP से related जितने वी जी के question पर डे बनते हैं तो वो हम आप तक लेकर आते हैं दोस्तो well icon में एक question दिया गया है इसे आप solve जरू करें और जो भी MP से related आपको problems आती हैं वो हमें आप comment करके बताएं हम आपके comments का answer जरू देंगे चलते हैं question number first पर question number first हाली में कौन Nescom के chairman चुने गए हैं जिसका say option है केशव मुरूगेश हाली में केशव मुरूगेश Nescom के chairman चुने गए हैं ये UV Prevent Rao की जगह लेंगे next question हाली में किसे LIC का नया managing director निक्त किया गया है जिसका say option है विपिन आनंद हाली में विपिन आनंद को LIC का नया managing director चुना गया है ये LIC के पर्षमी जौन के कारे रत थे और ये पिछले 35 वर्षे LIC से जुड़े हैं दोस्तों अब बात आई है LIC की तो आपको इसके बारें बता दें LIC को भारतिये जीवन वीमा निगम के नाम से जानते हैं LIC की इस्थापना 1 सितंबर 1956 में की गई थी LIC का headquarter मुंबई महरास्ट में है LIC का मोटो है योग ख्षेमम वहम्यम ये मोटो आपको याद रखना है एक बार फिर बता दें LIC का मोटो है योग ख्षेमम वहम्यम दोस्तों आपको बता दें LIC भारत की सबसे बड़ी भीमा कंपनी है नेक्स्ट क्वेशन डेविड मलप्स को किस बैंक का अध्यक्ष बनाया गया है तो इसका सरी ओफ्षन है विश्व वैंक हाली में डेविड मलप्स को विश्व वैंक का अध्यक्ष चुना गया है ये जिम यॉंग किम की जगहे लेंगे दोस्तों आप बात आईए वर्ल्ड वैंक की यानि विश्व वैंक की तो आपको इसकी बारें बता दें विश्व वैंक की इस्थापना जुलाई 1945 में की गई थी हैड़कॉर्टर वासिंग्टन डीसी में है विश्व वैंक में सदस्देश हैं एकसो नवासी और विश्व वैंक की हेड है यही डेविट मलप्स आपको विश्व वैंक का मोटो याद रखना है इसका मोटो है निर्धनता मुक्त विश्व के लिए कारे करना तो इतना आपको वर्ल वैंक के बारी में याद रखना है नेक्स्ट कोशन हाली में कब रास्टिय समुद्री दिवस मनाया गया है दिसका से यॉफ्शन है 5 अप्रेल हाली में 5 अप्रेल को रास्टिय समुद्री दिवस मनाया गया है इस दिवस को मनाने का उद्देश समुद्री व्यापार और वैश्विक अर्थ विवस्ता को बढ़ावा देना है दोस्तो आपको बता दें इस दिवस की शुरुआत 1964 में की गई थी दोस्तो 2019 में जो समुद्री दिवस की जो थीमे वह आपको याद रखना है इसकी थीमे हिंद महासागर अफशरों का महासागर तो आपको इस दिवस की बारे में इतना याद रखना है नेक्स्ट कोशन अगर स्टेट्स की यानी राजी की बात करें तो सबसे खराब स्थिती बिहार में है बिहार में 28,391 लोगों पर सिर्फ एक डॉक्टर है वहीं अगर हम MP की बात करें तो 17,192 लोगों पर एक डॉक्टर है दोस्तो आपको बता दें WHO के अनुसार 1000 लोगों पर एक डॉक्टर होना जरूर रहता है दोस्तो आपको एक और बता दें दिल्ली में सबसे चीस्तिती है दिल्ली में 2203 लोगों पर एक डॉक्टर है next question कौन सी कमपनी इंटर्नेट के लिए 3236 सैटलाइट लॉंच करेंगा तिसका से ऊफ्चिन है Amazon हाली में Amazon इंटर्नेट के लिए 3236 सैटलाइट लॉंच करेंगा यह ऐसे एरिया में इंटरनेट पहुँचाएगा जहां लोग इससे अंजान है यह सभी सैटलाइट लगवक चार सो मेल उचाई पर इस्थापित की जाएंगी दोस्तो अब बात आईए Amazon की तो आपको इसके बारें बता दे Amazon की इस्थापना 5 जुलाई 1994 में की गई थी फाउंडर है जैफ विजोस Amazon का हेड़कॉर्टर है वासिंग्टन यूएस में और इसके CEO है जैफ विजोस तो दोस्तो इतना आपको Amazon की बारे में याद रखना है नेक्स्ट कोशन हाली में किस जिले में विंक्स फैशन और लाइफ स्टैल प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है तिसका से यूफ्टन है रतलाम हाली में रतलाम में विंक्स फैशन और लाइफ स्टैल प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है यह एक तीन दवश्य कारिकरम है और खासवात ये है कि इसमें मुख्य अथिती के तोर पर MP की मिसेज इंडिया रही दिब्या पार्टीदार जोशी को बुलाया गया है दोस्तो अब बात आई रतलाम की तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट रतलाम की बारें बता दें उजयन संभाग का एक जिला है रतलाम 1829 में कैप्टन वर्थविक ने रतलाम की इस्थापन की थी लॉंग सेव को मशूर है रतलाम सबसे अधिक अंगूर पैदावार करने वाला मध्यप्रदेश में सिर्फ एक जिला है वह है रतलाम गंगा सागर तालाव रतलाम में ही इस्थाथ है जवारा में हुसेंड टेकरी इस्थाथ है सेलाना वन्डेजीव अभ्यारन भी रतलाम में ही इस्थाथ है और बिल पाकिश्वर मंदिर यह भी रतलाम में ही इस्थाथ है तो दोस्तो इतना आपको रतलाम की बारी में याद इन्होंने पहले ही अटेंट में UPSC परिक्षा पास कर लिये दोस्तो अब बात आई है भोपाल की तो कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट आपको भोपाल के बारें बता दें जीलों के शहर की नाम से भोपाल को जाना जाता है प्रदेश का पहला एनरजी पार्क भोपाल में बनाया गया था और दोस्तो 2 और 3 दिसंबर 1984 की रात को मिथाल आईसोसाइनेट गैस का रिसा हुआ था जिसके करण भोपाल में हजारों मोते हो गई थी नेश्ट क्वेशन मद्यप्रदेश में कहां देश का पहला हीरा संग्रालय और नीलामी सेंटर बनेगा तो इसका सई ओफ्षन है खजराहो खजराहो में मद्यप्रदेश में देश का पहला हीरा संग्रालय और नीलामी सेंटर बनेगा इस संग्रालाय में 323 केरेट के हीरे रखे जाएंगे जो पन्ना की खुदाई के दोरान मिले थे खजराहों में ही क्यों यह बन रहा है तो इसका एक रीजन है दोस्तो खजराहों विश्व धरोहर और विश्व प्रिशिद्दे यहाँ विधेश से बहुत मात्रा में परेटक आते हैं जिस कारण यहाँ यह हीरा संग्राले बनाया जा रहा है इनेक्स्ट कंशन हाली में मद्धिप्रदेश के किजले में सरहूल उतसब का आयोजन किया गया है जिसका सरियोफ़्टन है जबलपुर हाली में जवलपूर में सरहुल उत्सव का आयोजन किया गया है यह उत्सव आदिवासी समूदा है कि लोग हिंदू नववर्ष सुरू होने की खुशी में मनाते हैं दोस्तो अब बात आईए जवलपूर की तो कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट आपको जवलपूर के बारें बता दें मद्यप्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी है जवलपूर दूसरा सबसे बड़ा जिला है जवलपूर भारत का पहला जंडा सत्याग्रा है 1923 में जवलपूर में किया गया था मदन महल, दुर्गाबती की समादी, धुआधार जलपूर परपात यह जवलपूर में ही स्थते हैं भारत का पहला विकलंग पुनरवास केंदर भी जवलपूर में बनाया गया है मद्यप्रदेश का हाई कोर्ट उच्च नियाल है, जवलपूर में ही है जवलपूर जौन को 1998 में घोसित किया गया था नेक्स्ट क्वेशन, हाली में बीजेपी ने अपना कौन सा इस्थापना दिवस मनाया है जवलपूर में बीजेपी पार्टी ने अपना 49 इस्थापना दिवस मनाया है दोस्तो अब बात आईए बीजेपी की तो आपको इसके बारें बता दें बीजेपी की इस्थापना 6 अप्रेल 1985 में की गई थी हेड़कॉर्टर दिल्ली में है और पिसिडेंट है अमित सा है दोस्तो आपको बता दें बीजेपी अकेली एंसी पार्टी है जो बिग्यापन पर सबसे ज़्यादा खर्च करती है दोस्तो इतना आपको बीजेपी की बारे में याद रखना है नेश्ट क्वेशन हाली में किस भारतिये को फीफा में सदस से बनाया गया है तोस्तो आप बात आईए फीफा की तो आपको इसके बारें बता दें फीफा की स्थापना 21 माई 1904 में की गई थी हेड़कॉर्टर जुरिक स्विजरलेंड में है हेड है गियानी इनफेंटीनो और फीफा का जो मोटो है वो आपको याद रखना है इसका मोटो है फॉर दा गेम फॉर दा वर्ल्ड तो दोस्तो ये था हमारा आज का डेली करंट अफियर आप मारे चैनल स्टेड़ी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए वीडियोस को लाइक की जो शेर कीजिए कल हम आपके साथ फिर मध्यप्रदेश और वर्ल्ड के इंट्रेस्टिंग फेक्ट को लिका राजर होंगे दोस्तो उपर वेल आइकोन में एक क्वेश्चन दिया गया है तो उसको भी आप सॉल्व करें तब तक लिए नमस्कार Have a nice day